Five years of updates, stock Android, updated cameras and new chipset.
Shut up and take my money.
So जिन लोग को नहीं पता, उन लोग को बता देता हूँ कि गूगल ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है Pixel 6 and Pixel 6 Pro। And एक थोड़ा शॉकिंग इसलिए था क्योंकि गूगल उन कंपनीज में से है नहीं जो लॉन्च से पहले प्रोडक्ट्स के बारे में कुछ डिटेल्स आउट करें। एंड एक तरीके से देखा जाए ना तो ये सही भी है। क्यों? क्योंकि नेक्स्ट मंथ होने वाला है सितंबर का, and September would be entirely dedicated to Apple, क्योंकि एप्पल या तो 13 लॉन्च करने वाला है या फिर 12 एस लॉन्च करने वाला है। सैमसंग भी अपने फ्लिप एंड फोल्ड सीरीज के नए अपडेटेड वर्जन्स निकालने वाला है। सो I think यहाँ पर गूगल ने बहुत ही स्मार्टली एक ऐसी चीज़ टेबल पर आपके सामने पुट कर दी है जो कि आपको मजबूर कर देगी ये सोचने पर कि भाई अगर आप iPhone 13 खरीदने जा रहे हो ना, डूड वेट, Pixel 6 भी आने वाला है। एंड Pixel 6 is काफ़ी interesting device I would say. Specification wise तो भाई ऐसे धज्जियाँ उड़ाने वाला है ये बाकी के एंड्रॉइड डिवाइसेस की, एंड iPhone को बिल्कुल हेड टू हेड, मतलब कंधे से कंधे की टक्कर देने वाला है। सो बस आज इन्हीं दो टॉपिक्स के बारे में अपन बात करने वाले हैं, Pixel 6 सीरीज एंड उसकी availability in India. Video start करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो जिस भी पॉइंट पर पसंद आए make sure you hit the like button, और भाई सब्सक्राइब भी दबा लेना अगर आपको इतनी ज़्यादा प्रेजेंटेशन पसंद आ जाए कि आपको मेरा और कंटेंट देखने का मन करे तो। ठीक है, with that said let's get started. तो ठीक है, सबसे पहले बात कर लेते हैं पिक्सल डिवाइसेस के बारे में, क्योंकि काफ़ी सारी अपडेटेड स्पेसिफिकेशंस इन दोनों डिवाइसेस में मिलने वाली है। Pixel 6 में मिलने वाली है आपको 6.43 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जिसमें आपको 90 हर्ट्ज का एक फ्लैट पैनल मिलेगा। रियर में आपको डुअल कैमरा का सेटअप मिल जाएगा और टाइटन M2 security chip मिल जाएगी। Whereas in Pixel 6 Pro आपको मिलेगी 6.75 इंचेस की क्वाड एच डी प्लस डिस्प्ले, जिसका मतलब है कि आपको clearer and sharper image quality मिलेगी एंड 120 हर्ट्ज का एक कर्व्ड पैनल मिलेगा। 120 hertz. Apple, are you listening?
कब कून खुलेगा रे तेरा Apple?
Talking about the camera department, Pixel 6 Pro में मिलने वाला है आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप, जहां पर लेंसेज का नेम या फिर स्पेसिफिकेशंस तो मेंशन नहीं किए हैं, बट हाँ इसको काफ़ी ज़्यादा टीज ऐसा करके गूगल ने दिखाया है कि हम बहुत ज़्यादा ऐसा कॉम्प्यूटेशनल फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी के ऊपर ध्यान दे रहे हैं एंड ये cameras would be better than previous generations of Pixel. और उसके अलावा आपको टाइटन M2 chip इसमें भी मिल जाएगी एंड दोनों ही डिवाइसेस में मिल जाएगा आपको Android 12 out of the box and in screen fingerprint sensor. In specifications के अलावा गूगल ने ज़्यादा डिटेल्स वगैरह लीक आउट नहीं किए हैं। अगर कर देंगे तो प्रोडक्ट में फिर जब अनाउंस होगा उसमें क्या बताएंगे लोगों को। ये तो हो गई इन दोनों डिवाइसेस के बारे में बेसिक सी बातें, बट इन दोनों डिवाइसेस में जो स्पेशल चीज़ आपको मिलने वाली है वो है गूगल की कस्टम बिल्ड चिप, जिसका नाम है टेंसर। अब ये जो Tensor Chip है ये गूगल ने बनाई है अलॉन्ग विद सैमसंग, एंड काफ़ी सारे लोग, क्योंकि Tensor Chip की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा you know ऐसा कंपेरेबल है सैमसंग एक्सिनोस के एक चिपसेट से, तो काफ़ी सारे लोग ऐसा भी बोल रहे हैं कि ये एक्सिनोस के चिपसेट का रिब्रांडेड वर्जन है।
बट ये तो हमें टाइम के साथ ही पता चल पाएगा परफॉर्मेंस वगैरह मेजर करने के बाद। But as of now this chipset is very promising. But why exactly Google shifted from Snapdragon to Tensor chip, ये समझने के लिए ना हमें एसओसी को थोड़ा सा समझना होगा। सिस्टम ऑन चिप को अगर आसान भाषा में समझाया जाए ना तो एक इस तरीके से समझा जा सकता है कि एक मदरबोर्ड होता है। एग्जैक्टली मदरबोर्ड नहीं होता, I know, but language easy करने के लिए यहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मदरबोर्ड में काफ़ी सारे कंपोनेंट्स होते हैं। सीपीयू होता है, जीपीयू होता है, आईएसपी होता है, उसके अलावा डीएसपी भी होता है, न्यूरल इंजन भी होता है जिसको न्यूरल प्रोसेसिंग यूनिट भी कहते हैं, और उसके अलावा ऐसे काफ़ी सारे कंपोनेंट्स होते हैं जो कि आपके डिवाइस को एक प्रॉपर मैनर में रन करने के लिए हेल्प करते हैं। अभी तक क्या हो रहा था, गूगल पिक्सल डिवाइसेस में जो चिपसेट होता है उसका प्रोसेसर स्नैपड्रैगन दे रहा था गूगल को, उसके अलावा जीपीयू भी स्नैपड्रैगन दे रहा था, एंड उसके अलावा जितनी भी बाकी सारी चीज़ें थी ना वो गूगल खुद से मैन्युफैक्चर कर रहा था। बोले तो टाइटन एम चिप, उसके अलावा Pixel visual core and Pixel का न्यूरल कोर, एंड ये जितने भी सारे कंपोनेंट्स थे ना इनकी काइंड ऑफ खिचड़ी बनाने के बाद गूगल आपको प्रेजेंट कर रहा था पिक्सल डिवाइसेस में। बट यहाँ पर कुछ इस खिचड़ी की वजह से नुकसान भी हो रहे थे। यहाँ पर सबसे बड़ा एंड सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एंड्रॉयड अपडेट्स का। मैंने काफ़ी बार लोगों को बोलते हुए सुना है कि भाई तुझे पता है iPhone सिक्स एस में तुझे iOS 15 का अपडेट मिलने वाला है। कब का है iPhone सिक्स एस और उसमें अभी भी iOS 15 का अपडेट मिलेगा। तो भाई दैट इज़ पॉसिबल क्योंकि एप्पल अपने चिपसेट्स खुद बनाता है। अब यहाँ पर अगर हम एंड्रॉयड वाले सेक्शन में आकर देखेंगे ना तो जो प्रोसेसर यूज़ किया जाता है वो है स्नैपड्रैगन का, एंड जब तक स्नैपड्रैगन अपने प्रोसेसर को ड्राइवर के अपडेट्स मैन्युफैक्चर करके देता रहेगा तब तक गूगल भी उस डिवाइस के लिए एंड्रॉयड अपडेट्स पुश करता रहेगा। बट क्योंकि ये जो प्रोसेसर के ड्राइवर्स की अपडेट साइकिल जो है ये जस्ट क्वालकॉम ने तीन साल डिसाइड की हुई है, इसकी वजह से मजबूरी में आकर गूगल को भी अपने डिवाइसेस को जस्ट तीन साल का अपडेट देना पड़ता है। अदरवाइज आपको क्या लगता है गूगल को कुछ मज़ा आता है अपना नया एंड्रॉयड लोगों को ना दिखाने में? <laughs> ऐसा नहीं है। एंड ये जो Tensor Chip है इसकी वजह से जब गूगल जितना भी ये अपडेट्स का, ड्राइवर्स का पंगा सारा अपने अंडर ले लेगी तो Google would be able to control it and would be able to deliver updates जब तक वो चाहे। उसके अलावा क्योंकि ये जो जितनी भी कंपोनेंट्स की खिचड़ी बनाकर अभी तक आपको परोसी जा रही थी, ये कंपोनेंट्स अलग-अलग कंपनी से मैन्युफैक्चर होकर आ रहे थे, तो इसका जो एंड प्रोडक्ट था वो कभी-कभी थोड़ा मिसकैलकुलेट हो जाता था। एंड इसका बेस्ट एग्जाम्पल हमने देखा था पिक्सल 5 में, जहां पर लॉन्च में काफ़ी सारे लोगों ने यह भी बोला था कि this is the weakest phone with Snapdragon seven sixty five G processor. उस डिवाइस में जीपीयू का बहुत बड़ा पंगा था जिसको छः महीने के बाद with the help of OTA updates fix किया गया था। And I am pretty sure ये जो चिपसेट है इसके आने की वजह से पिक्सल डिवाइसेस में बहुत ज़्यादा चेंजेस मिलेंगे आपको। सबसे पहली चीज़ तो बैटरी लाइफ बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने वाली है। दूसरी बात, कैमरा कैपेबिलिटीज़ जो पिक्सल की I must say already बहुत अच्छी थी वो और ज़्यादा अच्छी होने वाली है। एंड दैट्स ऑब्वियस क्योंकि गूगल की कॉम्पिटिशनल टेक्नोलॉजी है।
इतनी ज़्यादा एआई वगैरह के फीचर्स हैं एंड अब तो चिपसेट भी अपना खुद का ही है, तो I am pretty sure कुछ ऐसे चमत्कार वगैरह होने वाले हैं इस डिवाइस में। और उसके साथ साथ भाई अपडेट्स वगैरह, like I already told you, 5 साल के अपडेट्स मिलने वाले हैं। तो चलो ये तो बात हो गई डिवाइस के बारे में। क्या डिवाइस अच्छा है? जी हाँ, बहुत अच्छा है। क्या ये डिवाइस इंडिया में आने वाले हैं? नहीं, मतलब एज ऑफ नाउ नहीं।
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Scene कुछ ऐसा है, देखो गुस्सा मत होना, मारना मत, रोना मत, <laughs> बट सीन कुछ ऐसा है कि गूगल ने लिस्ट ऑफ कंट्रीज बोली हैं जहां पर ये device initially you know launch होने के बाद would be available to buy, but sadly India is not part of that list. And as of now US, Canada, Japan, Australia, United Kingdom, France, Germany and Taiwan, in countries में जो गूगल प्रोडक्ट्स के जो पेजेस होते हैं उसमें Pixel 6 and 6 Pro are available, कि मतलब आप देख सकते हैं कि ये डिवाइस कैसा रहने वाला है, डिवाइस के क्या कलर्स मिलने वाले हैं, etcetera etcetera stuff like that. But एक चीज़ जो हमें दिलासा दिए हुए है यहाँ पर वो ये है कि जब तक प्रोडक्ट लॉन्च नहीं हो सकता ना, हम ऐसा स्पेसिफिकली नहीं बोल सकते कि ये डिवाइस इंडिया में लॉन्च होगा या फिर नहीं होगा। ऐसी काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ हैं जो कि इस लिस्ट का पार्ट नहीं है। And I am pretty sure Google would love users from all over the world कि वो इस डिवाइस को ट्राई करें, टेस्ट करें। एंड इवन विद जो एंड्रॉयड 12 में जो आपको ट्वीकिंग वगैरह मिल जाती है, जो स्टेबिलिटी मिल जाती है, ये हेड टू हेड कंपैरिजन दे सकती है एप्पल के लेटेस्ट आईफोन्स का। And in my opinion Google would love people from all over the world to know कि ये जो डिवाइस हमने बनाया ना भाई, ये iPhone को बहुत अच्छे से कम्पीट कर पा रहे हैं एंड उसको बीट भी कर पा रहे हैं। एंड एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि 2015 से स्टार्ट हो गया, I am pretty sure Google उसको बहुत ज़्यादा सीरियसली लेगा। बट यहाँ पर एक और पंगा सामने निकल कर आता है, क्योंकि ये डिवाइस इंडिया में जो मैन्युफैक्चर हो रहा नहीं है तो प्राइसिंग इसकी बहुत ज़्यादा हाई होने वाली है टैक्सेस की वजह से अगर आप इसको इंडिया में परचेस करेंगे। बट I think हमारी इंडियन ऑडियंस इतनी ज़्यादा स्मार्ट हो गई है एंड इतना ज़्यादा उसको you know चीज़ों के बारे में पता चल गया है कि अगर उनको एक अच्छा डिवाइस चाहिए तो उनको पे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा करना पड़ेगा। अब मैं ये नहीं कह रहा कि आप 2.5 लाख का डिवाइस निकाल दो, ऑब्वियसली अगर आप 1 लाख के आसपास इस डिवाइस को फाइनल प्राइस करते हैं इंडिया में तो I guess customers would buy it. क्यों? क्योंकि भाई iPhone 12 का प्राइस देख लो एंड अपकमिंग जो डिवाइस iPhone का होने वाला है उसका भी प्राइस देख लेना, सैमसंग फोल्ड का प्राइस देख लो, फ्लिप का प्राइस देख लो, वो भी तो डिवाइस अच्छे खासे सेल हो रहे हैं ना। एंड अगर ये चीज़ भी इग्नोर की जाए तो भाई later in upcoming years 6a या फिर 6 सीरीज़ का जो भी you know एक ऐसा जो चीपर वेरिएंट होता है वो तो डेफिनेटली इंडियन मार्केट में आएगा ही आएगा। अब इस डिवाइस की इंडिया में अपीयरेंस डेट ऐसी समझी जा रही है कि sometime in 2022 in next year होने वाली है। बट, uh, भाई ये तो टाइम ही बताएगा कि 22 होगा या फिर, uh, 23 होगा।
I don't think वैसे 23 होना चाहिए, थोड़ा ज़्यादा ही हो जाएगा, ठीक है। तो जैसा भी होता है I would definitely update you about it. And that is it for Pixel 6 and 6 Pro. Do let me know आपको क्या लगता है इस डिवाइस के बारे में। क्या आपको लगता है कि Whitechapel A K A Tensor Chip काफ़ी ज़्यादा कंपीटिंग होने वाली है एप्पल की leading A thirteen A fourteen bionic chip से? एंड uh, क्या आप इसको ख़रीदना प्रेफर करेंगे अगर आपको 1 लाख रुपए दिए जाएं ओवर iPhone? सो ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग कॉन्वर्सेशन I guess हो सकती है। Do let me know what are your thoughts about it in the comment sections down below. And भाई वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना। मुझे पता है सेटअप काफ़ी ज़्यादा ऐसा लिविंग रूम वाला काइंड ऑफ लग रहा है, but do I care? No. Video पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और भाई इंस्टा पे फॉलो कर लेना टेक centinal. भाई तुम्हारा अच्छा कंटेंट लेकर आता है तुम्हारे लिए इंस्टाग्राम पर। और मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, bye bye, respect the tech.